हेलो स्टूडेंट्स, देखिए आज मैं अलेवेंथ क्लास का फिजिकल chemistry का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करने जा रहा हूँ। I am doctor Sandeep Sharma. Basic concept of chemistry, ये फर्स्ट चैप्टर इंपॉर्टेंट है पूरी chemistry में, अलेवेंथ की और ट्वेल्थ की आपकी हेल्प करेगा, तो इसको ध्यान से समझिएगा। हम बात कर रहे हैं स्टार्टिंग में एटम्स की। तो atom क्या होता है देखिएगा, it is the smallest particles of matter which participate in a chemical reaction and does not loses its identity. यह स्मॉलेस्ट पार्टिकल है जो कि पार्टिसिपेट करता है केमिकल रिएक्शन में और अपनी पहचान नहीं खोता। देखो मैंने यहाँ लिखा है it is the smallest particle, लेकिन अभी हमें मालूम है कि जो atom है वो खुद इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन से मिलकर बनता है। तो यदि मान लीजिए खुद इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन से और न्यूट्रॉन से मिलकर बनता है तो ये स्मॉलेस्ट कहाँ रहा? ये स्मॉलेस्ट नहीं रहा। स्मॉलेस्ट तो वो होता है जो सबसे स्मॉल हो, जो किससे भी मिलकर ना बने। अब जब ये खुद इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन से मिलकर बनता है तो इससे स्मॉलेस्ट तो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन हुए। तो यहाँ मैं इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बारे में नहीं बताऊंगा, वो आप टेंथ क्लास में टेंथ स्टैंडर्ड में सीख के आए हैं। तो थोड़ा सा मैं यहाँ अप लेवल पे चल रहा हूँ, थोड़ा थोड़ी बात बताऊंगा, फिर आपको इस चैप्टर के बारे में बताऊंगा। तो यहाँ मैंने atom की जो डेफिनेशन लिखाई, it is the smallest particle of matter which participate in a chemical reaction and does not lose its identity. ये अपनी आइडेंटिटी लूज नहीं करता। Example, H two plus half O two आपस में रिएक्ट करेंगे तो एच टू बनाएंगे। अब देखो यहाँ दो हाइड्रोजन, यहाँ हाफ ऑक्सीजन और यहाँ दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन। इस हाफ ओ टू का मतलब भी एक ऑक्सीजन होता है, इस हाफ ओ टू का मतलब होता है एक ऑक्सीजन। तो यहाँ भी एक ऑक्सीजन, यहाँ भी एक ऑक्सीजन, यहाँ दो हाइड्रोजन, यहाँ भी दो हाइड्रोजन। तो ये क्या है, ये atom है, atom है और atom पार्टिसिपेट करें केमिकल रिएक्शन में और एक molecule बना रहे हैं एच टू का, लेकिन अपनी आइडेंटिटी को नहीं खो रहे, अपनी पहचान को नहीं खो रहे हैं। देखो यहाँ भी दो हाइड्रोजन तो यहाँ भी दो हाइड्रोजन, यहाँ एक ऑक्सीजन तो यहाँ भी एक ऑक्सीजन। तो ये क्या है, atom की डेफिनेशन है। अब देखो इसके आगे की बात करते हैं। Atom have no independent existence like H two O two. जो atom है वो नो इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है एच टू ओ टू की तरह। जैसे मोल-, ये क्या है, ये molecule है, एच टू molecule है, ये ओ टू molecule है। तो कभी आपने ये नहीं सुना होगा atom के बारे में कि ये हाइड्रोजन है या केवल ऑक्सीजन। ऑक्सीजन हमेशा ओ टू की फॉर्म में मिलेगा, हाइड्रोजन हमेशा एच टू की फॉर्म में मिलेगा, ये एच और ओ की फॉर्म में नहीं मिलेगा। तो ये क्या है, atom है, ये atom, ये लिखा है atom है no independent existence. Atom independent existence में नहीं पाए जाते, जैसे एच में नहीं पाया जाएगा, ओ में ये नहीं पाया जाएगा, इस अवस्था में नहीं रह सकते, ये molecule की अवस्था में रहते हैं एच टू और ओ टू की फॉर्म में। अब कुछ बच्चे कहते हैं सर एफ ई तो रहता है, एफ ई हमने पढ़ा है, जो आयरन है उसको हम एफ ई कहते हैं, एफ ई मिलता है। देखो एफ ई भी इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस में नहीं रह सकता, मैं उसके बारे में लिखा देता हूं। Fe is no independent existence, Fe is solid means metal, metal have many Fe atom. देखो Fe क्या होता है, सॉलिड होता है, सॉलिड का मतलब मेटल, और मेटल जो होता है वो बहुत सारे Fe atom रखता है। मान लीजिए मेटल का ब्लॉक है, एक टुकड़ा है, उसमें बहुत सारे Fe atom होंगे, उसमें एक, एक atom नहीं है उसमें Fe का, उसमें बहुत सारे Fe atom है। अब क्या है देखो, मेटल है वो many Fe atom which is bonded by metallic bond. Metallic bond क्या होता है मैं आपको बाद में डिस्कस करूंगा इसको। तो देखो जो Fe होता है, कुछ स्टूडेंट कहते हैं सर जैसे हाइड्रोजन में कहीं H नहीं पाया जाता, इस फॉर्म में atom के फॉर्म में नहीं पाया जाता, H2 की फॉर्म पाया जाता है, ऑक्सीजन जो है केवल O नहीं मिलता, O2 की फॉर्म मिलता है। तो Fe तो मिलता है, Fe हम पढ़ते हैं, लेकिन Fe का उसका मीनिंग क्या है वो बता रहा हूँ। Fe is no independent existence, Fe is solid. Fe क्या होता है, सॉलिड होता है, इसका मतलब मेटल है, और मेटल है वो मैनी Fe। मान लीजिए आप Fe की बात करोगे तो आप यदि मैं कहूँ कि आप Fe को उठा लाओ, Fe atom को उठा लाओ, तो आप ये थोड़ी कि एक Fe को उठा के लाओगे, आप एक ब्लॉक लाओगे ना, आप एक आयरन का टुकड़ा लाओगे उठा के, आप एक ब्लॉक उठा के लाओगे, तो वो एक Fe नहीं है बेटा, वो उसमें बहुत सारे Fe हैं, उसमें बहुत सारे Fe हैं, वो एक Fe नहीं है, उसमें खूब सारे Fe हैं। तो बहुत सारे जो Fe हैं वो आपस में किस बॉन्ड से बॉन्डेड हैं, मेटालिक बॉन्ड से बॉन्डेड हैं। तो इसका ये मीनिंग है, कुछ बच्चे को कंफ्यूजन हो जाता है कि Fe तो पाया जाता है Fe की फॉर्म में, तो इसलिए मैंने ये एक्सप्लेन किया है। अब बात करते हैं देखो molecules की। Molecules की, it is the smallest particles of matter which exist independent, ये आई है, विच एग्जिस्ट इंडिपेंडेंट। देखो ये भी स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, लेकिन ये क्या है कि ये विच एग्जिस्ट जो एग्जिस्ट करता है इंडिपेंडेंट, ये इंडिपेंडेंट की फॉर्म में रह सकता है। और atom भी स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, लेकिन वो नो इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस। केवल इन दोनों में यही फर्क होता है, यही अंतर होता है कि यह मैं हिंदी में बताऊं तो आपको स्वतंत्र अवस्था में ये पाया जाता है molecule, जबकि ये स्वतंत्र अवस्था में atom नहीं पाया जाता। भाई यही बात है जो इसे डिफर करती है atom को और मॉलिक्यूल्स को। जैसे ये H2 है, ये molecule है, ये O2 है, ये molecule है, ये पाया जाता है H2, ये O2 पाया जाता है। अब ये केवल एक अकेला H नहीं पाया जाएगा, ये जैसे मान लीजिए H2 है, molecule की फॉर्म में पाया जाएगा, या जैसे H2O है, ये ऑक्सीजन के साथ पाया जाएगा, केवल एक अकेला H नहीं पाया जाएगा, जबकि molecule स्वतंत्र अवस्था में रह सकता है। अब बात करते हैं हम atomic mass के बारे में। atomic mass के बारे में हम बात करते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो बात कर रहा हूं मैं सन 1960 की। 1916 में हमारे पास कोई ऐसी सोफिस्टिकेटेड डिवाइस नहीं थी जो हमें atom का मास कैलकुलेट कर दे। देखो ये है atomic mass, यानी कि atom का मास, किसी भी atom का मास। तो हमारे पास देखो मैं लिखवा रहा हूं आपको, in 1916 we have not any sophisticated device for calculate mass of an atom. 1916 में हमारे पास कोई, मैं बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूं आपको, बेसिक से, ये आपको बहुत कम है जो ऐसी किसी बुक से मिलेगा जो मैं बता रहा हूं, तो बहुत ध्यान से सीखिएगा। 1960 में हमारे पास कोई ऐसी सॉफ्टवेयर डिवाइस नहीं थी कि जो एक atom का मास हमें बता दे। अब जैसे ये हाइड्रोजन है, ये atom है, इसका मास कितना होगा। नाइट्रोजन है, एक atom, इसका मास कितना होगा। ऑक्सीजन है, ये एक atom ऑक्सीजन, इसका मास कितना होगा। कार्बन है, कार्बन का एक atom, इसका मास कितना होगा, ये हमें नहीं मालूम था। अब देखो मैं आपको बताता हूं, सीखते जाइए।
अब देखो उससे पहले आप ये बताइए कि किलोग्राम क्या होता है, किलोग्राम के बारे में बताइए क्या होता है किलोग्राम। तो देखो मैं आपको बता रहा हूँ एक एग्जांपल लेके किलोग्राम का। यूएस में कहीं पे एक सिलेंडर रखा हुआ है, उस सिलेंडर का जो वेट है उसको हम वन केजी मानते हैं। अभी मैं आपसे कहूँ कि एक केजी क्या है, टू केजी क्या है, तो आप बता दोगे सर ये वेट है वन केजी और टू केजी। लेकिन तब तक हमने, हमें नहीं मालूम था कि वन केजी टू केजी क्या है, हम क्या मानते थे। यूएस में कहीं एक सिलेंडर रखा है, उसका जितना वेट है उसका एक सिलेंडर का वेट हमने एक केजी माना हुआ है, और यही केजी पूरी दुनिया भर में एक स्टैंडर्ड है केजी को वेट, जो वेट को एक स्टैंडर्ड करने का, नापने का। तो एक सिलेंडर का जो वेट है जो यूएस में कहीं रखा है, उसके एक सिलेंडर के वेट को हम एक केजी मानते हैं, उसकी यूनिट एक केजी है। तो मान लीजिए ये वो सिलेंडर है जो यूएस में कहीं रखा हुआ है, और इसके वेट को हम मानते हैं वन किलोग्राम, वन किलोग्राम हम इसके वेट को मानते हैं। अब देखो मैं आपसे बात करूं, मान लीजिए यहाँ कोई ब्लॉक रखा है, कोई टुकड़ा मैंने रख दिया। अब इस टुकड़े का वेट कितना है मुझे वो देखना है, इस टुकड़े का वेट कितना है मुझे वो देखना है। मानो इधर मैंने वो सिलेंडर जो रखा है वो सिलेंडर मैंने यूज किए, इधर सिलेंडर यूज किए मैंने एक पलड़े में। मान लीजिए तराजू है जिसको कह-, तराजू कहते हैं, वे करने की मशीन तराजू है ये। इसमें एक तरफ ब्लॉक रखा है, एक तरफ ये तीन सिलेंडर रखे। अब एक सिलेंडर है एक किलोग्राम का, तो बताइए इस ब्लॉक का वेट कितना हुआ, इस ब्लॉक का वेट कितना हुआ, तीन सिलेंडर। इस ब्लॉक का वजन कितना हुआ, तीन सिलेंडर के बराबर। और यदि मान लीजिए चार सिलेंडर आते हैं तो इसका वजन कितना हुआ, चार सिलेंडर के बराबर, क्योंकि चार सिलेंडर रखे हैं। अब एक सिलेंडर को वन किलोग्राम तो चार सिलेंडर को कितना, फोर किलोग्राम। अब बताइए suppose mass of this block, suppose ऐसे ऐसे यहाँ बीस सिलेंडर आते हैं, ये जो ब्लॉक रखा है ये किसी भी चीज़ का टुकड़ा हो सकता है, वो एफ भी हो सकता है, कुछ एनीथिंग कुछ भी हो सकता है। इधर तराजू में बीस सिलेंडर आते हैं, जब मैंने इसको वेट किया तो इसका मास ऑफ दिस ब्लॉक कितना हुआ, बीस सिलेंडर। सपोज मैंने इसकी जगह कुछ और रख दिया, सपोज मैंने एलिफेंट रख दिया, मान लीजिए कुछ भी मान लो, मास ऑफ एलिफेंट, इसमें एक तरफ एलिफेंट रख दिया और यहाँ जो सिलेंडर रखे गए दूसरी तरफ, मान लीजिए वो एक हजार सिलेंडर में रखे गए। अब एक सिलेंडर का जो मास है वो मैंने बताया है कि वन किलोग्राम होता है, इसकी जो यूनिट है मास ऑफ One cylinder 1 kilogram. तो बताइए, देखो ये जो यूनिट है, यूनिट ऑफ सिलेंडर, इसकी यूनिट क्या है? इस सिलेंडर की यूनिट है, unit of cylinder is kilogram. अब बताइए कि मास ऑफ दिस ब्लॉक, इस ब्लॉक का मास कितना होगा? हाँ 20 किलोग्राम, और मास ऑफ एलिफेंट का 1000 किलोग्राम। तो जैसे सिलेंडर की यूनिट, सिलेंडर की यूनिट किलोग्राम है, जो मैंने बताया कि ये वो सिलेंडर जो कि यूएस में रखा हुआ है, सिलेंडर की यूनिट किलोग्राम है। तो ऐसे ही हमने एक एटम के मास को स्टैंडर्डाइज करने की एक यूनिट बनाई, क्योंकि हमें तो मास ऑफ एटम देखना है, एटम का मास देखना है। तो similarly we formed standard atom of C twelve. जैसे मैं वहां वन सिलेंडर यूज करता था किलोग्राम के लिए, ऐसे ही हमने एटम ऑफ मास को देखने के लिए हमने एक standard atom of C twelve को बनाया। अब देखो ये सी बारह क्या होता है, सी ट्वेल्व हम जानते हैं कि C twelve is isotope of carbon. ये आइसोटोप और आइसोबार आप बाद में सीखेंगे। तो सी ट्वेल्व क्या होता है, सी ट्वेल्व होता है इज आइसोटोप ऑफ कार्बन। तो यहाँ हमने क्या देखो, यहाँ हमने एक यूनिट बनाई एटम ऑफ मास को कैलकुलेट करने के लिए, standard atom of C twelve. जैसे हमारा एक वन सिलेंडर है तो यहाँ हमने बना लिया standard atom of C twelve. अब देखो ये क्या है, standard atom of C twelve क्या है, यानी कि इसका मीनिंग है one upon twelve into mass of one C twelve atom. हमने एक स्टैंडर्ड यूनिट बनाई एटम ऑफ सी ट्वेल्व की, mass of one C twelve atom. अब देखो जैसे वहां एक सिलेंडर था, जैसे यहाँ एक सिलेंडर था, यहाँ बीस सिलेंडर है, इधर ब्लॉक रखा हुआ है। अब हमने इधर मान लीजिए हमने इधर रख लिया एक नाइट्रोजन का एटम, हमने एक नाइट्रोजन का एटम इधर रख लिया। अब हमें देखना है कि एक नाइट्रोजन का एटम इधर रखने से इधर one upon twelve into mass of one carbon atom कितने रखे जाएंगे, ये मुझे देखना है। तो देखो मैंने पहले मैं बात करता हूं नाइट्रोजन के बारे में। Mass of one nitrogen atom is equal to, जब मैंने एक तराजू के एक पलड़े में स्टार्टिंग में mass of one nitrogen atom, एक नाइट्रोजन एटम को रखा उसका मास देखने के लिए, तो ये मेरा जो कैलकुलेट होगा आया fourteen into one upon twelve into mass of one carbon twelve atom, यानी कि ये जो है तराजू के एक पलड़े में मैंने एक, एक नाइट्रोजन atom रखा और दूसरे पलड़े में ये कितने रखे, ऐसे ऐसे 14 रखे, 14, जैसे मैं 20 सिलेंडर रखे 14 रखे। तो यदि मैं बात करूं mass of one oxygen atom, तो ये, ये जब मैंने ऑक्सीजन atom को रखा तो ये कितने रखे ऐसे ऐसे इसके जैसे ये 16 मुझे मिले, 1 into sixteen into mass of one C बारह atom. और जब मैंने एक सोडियम का Na, mass of one Na atom को रखा तो ये मुझे मिले 23 into one upon twelve into mass of one C बारह सी ट्वेल्व atom, ये मुझे मिला। अब देखिएगा जैसे वहां, जैसे वहां यूनिट ऑफ सिलेंडर का किलोग्राम था, तो सिमिलरली यहाँ जो है unit of one upon twelve mass of one carbon atom. देखो मैं आपको लिखा रहा हूं, अभी आपको समझ में आ जाएगा, क्लियर हो जाएगा सब जो बता रहा हूं। आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा लेकिन अभी आपको क्लियर हो जाएगा कि मैं क्या बता रहा हूं आपको। Unit of cylinder is kilogram, similarly unit of one of one of upon twelve into mass of one C बारह atom is, जैसे वहां सिलेंडर की जो यूनिट थी वो किलोग्राम थी, ऐसे ही यूनिट ऑफ, ये मैंने सिलेंडर की जगह ले लिया है, वहां सिलेंडर लेता था, अब मैं यहाँ इसको यूज कर रहा हूँ। जैसे ब्लॉक के लिए, एलिफेंट के लिए मैं सिलेंडर यूज करता था, ऐसे ही मैं atom के मास के लिए इसको यूज कर रहा हूँ। तो इसकी जो यूनिट है वो होती है इसकी यूनिट atomic mass unit, यानी कि amu। जैसे सिलेंडर की यूनिट किलोग्राम होती है, ऐसे unit of one upon twelve mass of one C twelve atom की यूनिट होती है amu। अब बताइए मुझे, अब मुझे बताइए mass of one N atom, mass of one N atom कितना हो जाएगा, इसकी यूनिट कितनी हो चुकी, इसकी यूनिट हो चुकी amu। जैसे सिलेंडर की यूनिट देखो ऊपर, यहां देखिएगा सिलेंडर की यूनिट किलोग्राम है, तो mass of one cylinder one kilogram, तो ये जो मास ऑफ दिस ब्लॉक कितना आएगा ट्वेंटी के जी, ये कितना आएगा यहाँ ट्वेंटी के जी और ये वन थाउजेंड के जी। अब mass of one N atom ये है, तो इसकी यूनिट क्या हो चुकी, इसकी यूनिट हो चुकी amu, इसकी भी यूनिट क्या हो चुकी amu, और इसकी भी यूनिट क्या हो चुकी amu। तो यदि मैं mass of one N atom को कैलकुलेट करूं, Mass of one N atom, तो ये आएगा 14 amu। यदि मैं mass of one oxygen atom को निकालना चाहूं तो ये आएगा 60 amu। और यदि मैं mass of one Na atom को कैलकुलेट करूं तो ये आएगा 23 amu। क्यों? क्योंकि देखो ये जो यूनिट है ये क्या है, 1 amu, जैसे सिलेंडर की यूनिट किलोग्राम है, इसको मान लिया 1 amu तो आएगा 14 amu, 16 amu and 23 amu, 14 amu, 16 amu, 23 amu। अब देखो मुझे यहाँ से पता चल चुका कि 1 amu जो होता है वो किसके इक्वल होता है, one upon twelve into mass of one C twelve atom के। अब देखो मैंने इसको यूनिट में क्यों कन्वर्ट किया। अब देखो वहाँ मुझे बार बार सिलेंडर लिखना पड़ता था, सिलेंडर लिखना पड़ता था, तो मैंने अपनी इजी सहूलियत के लिए, ताकि मुझे, मुझे सब कंफर्टेबल के लिए मैं कंफर्ट हो जाऊँ, उसके लिए मैंने सिलेंडर को कन्वर्ट कर लिया लोगों ने किसमें, किलोग्राम में। ऐसे यदि हम बार बार मान लीजिए मास ऑफ मुझे लिखना है वन एन एटम, तो मैं लिखता था 14 into one upon twelve into mass of one C twelve atom. तो ये काफ़ी मतलब काफ़ी वो हो जाता था, बहुत ज़्यादा होच-पोच हो जाता था, बार बार इतने, इतनी लम-, इतना बड़ा बार बार लिखना, बार बार लिखना, ये सब लिखना। तो साइंटिस्ट ने क्या किया कि इसको आसान तरह से लिखने के लिए इसकी एक यूनिट बना ली एक amu, यानी कि ये जो है ये एक amu के बराबर है। अब amu लिखना आसान है, इसे बार बार लिखेंगे थोड़ी दिक्कत आएगी। तो 1 amu होता है one upon twelve into mass of one C twelve carbon atom. तो देखो ये होता है। अब मुझे यहाँ, मैंने यहाँ सीख लिया कि 1 amu इसके बराबर इक्वल होता है। अब देखो मैं आपको बताऊँगा atomic mass और relative atomic mass, atomic mass slash relative atomic mass. Relative atomic mass क्यों? क्योंकि देखो जो हमने ये सीखा atomic mass वो किसके रिलेशन में सीखा है, किसके रिलेटिव सीखा है? हमने सीखा है mass of one carbon atom के रिलेटिव। जो मैंने atomic mass अभी आपको पढ़ाया है वो किसके रिलेटिव में पढ़ाया है? One mass of one carbon twelve, carbon twelve atom के रिलेटिव में पढ़ाया है। तो इसलिए मैंने लिखा है atomic mass slash relative atomic mass. तो यहाँ से बेटा मैं नेक्स्ट लेक्चर में बताऊँगा, आज मेरा पहला लेक्चर था ये।
नेक्स्ट लेक्चर में यहाँ से शुरू करूंगा मैं, तब तक थोड़ा सा इसे रिवीजन कर लीजिए, थोड़ा सा पता लग सकता है आपको चैप्टर, क्योंकि देखो मोल से डील करेंगे, atomic mass, ये वो सब जानकारियां हैं। आपको पता तो होता है कि atomic mass कितना होता है। मान लीजिए मैं ये कहूँ कि मुझे ऑक्सीजन का atomic mass बताइए, नाइट्रोजन का बताइए, तो आप बता सकते हैं, लेकिन वो atomic mass आया कहाँ से? यदि आपसे ये क्वेश्चन कोई करने लग जाए कि वो atomic mass आया कहाँ से, अभी आपने टेंथ पास किया तो आप बता सकते हैं कि सर ऑक्सीजन का atomic mass इतना होता है, नाइट्रोजन का इतना होता है, या सोडियम का इतना होता है। लेकिन यदि मैं मालूम करूं कि ये क्यों है, इतना क्यों है, कहाँ से आया, तो आप कोई भी आंसर मैक्सिमम स्टूडेंट नहीं दे सकते। तो मैं वो सब चीज़ बता रहा हूँ कि ये कहाँ से आया, क्यों आया, सारा का सारा इतिहास मैं आपको बता रहा हूँ। तो एक दो लेक्चर आपको लगेगा अनकंफर्टेबल, लेकिन आप धीरे धीरे यदि सीखते जाओगे तो बाद में आप कंफर्टेबल होता चला जाएगा। मैं बिल्कुल बेसिक बता रहा हूँ ये सब कहाँ से क्यों आता है। तो अब मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक आप थोड़ा सा इसे तैयारी कीजिए, इसे अच्छे से पढ़िए। नेक्स्ट लेक्चर में आपको atomic mass और रिलेटिव atomic mass कराऊंगा, और इसके बाद में फिर आपको जो है कराऊंगा क्या, मोलर मास के बारे में बताऊंगा, और मोलर मास के आगे मॉलिक्यूलर मास के बारे में बताऊंगा। तो एक दो लेक्चर के बाद आपको बहुत ज़्यादा आसान होने वाला है। स्टार्टिंग आपको लगेगा कि हाँ ये सब सर क्या बताना शुरू कर दिया सर ने, तो मैं वो बता रहा हूँ कि ये सब कहाँ से आते हैं। atomic mass तो किताब में लिखा है, लेकिन कहाँ से आया। तो तब तक आप अपना थोड़ा सा मेहनत कीजिए, रिवीजन कीजिए। मैं अपना लेक्चर अपलोड करता रहूँगा यूट्यूब पे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, bye bye.